Hi everyone, welcome to Extent Of Laws. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे death penalty पर। ब्रिटिश एरा से आज तक Hanging के थ्रू Death Sentence को एग्जीक्यूट करने का प्रोसेस चलता आ रहा है, लेकिन इसमें क्विकली डेथ नहीं होती है। 30 minutes, 1 our to something time लग जाता है, जो कि एक पेनफुल प्रोसेस है। इसीलिए Hanging के थ्रू Death Sentence को एग्जीक्यूट करने के इस प्रोसेस को abolish करने की डिमांड होती आ रही है और कुछ लेस पेनफुल ऑल्टरनेट मेथड्स को अडॉप्ट करने की बात आ रही है, लाइक शूट। तो इस वीडियो में हम death penalty से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स क्लियर करेंगे, लाइक Death Sentence को इम्पोज करने का प्रोसेस क्या है, एग्जीक्यूट करने का प्रोसेस क्या है और Death Sentence के अगेंस्ट में कौन-कौन सी Remedies एक्यूज्ड के लिए अवेलेबल की गई है। तो सबसे पहला पॉइंट, Death Sentence को इम्पोज करने का Court-process क्या है। एक ट्रायल की CrPC के अकॉर्डिंग सारी प्रोसीडिंग्स कंप्लीट होने के बाद जजमेंट आता है। जजमेंट पे अगर एक्विटल आए यानी कि एक्यूज्ड गिल्टी नहीं है, कन्विक्शन आए यानी कि एक्यूज्ड गिल्टी है। अब एक एक्यूज जब कन्विक्ट डिक्लेयर कर दिया गया तो यहाँ पे कोई सेंटेंस टाइम पीरियड फिक्स नहीं किया जाता, यहाँ पर सिर्फ उसे गिल्टी डिक्लेयर कर दिया गया। जब गिल्टी डिक्लेयर कर दिया जाता है उसके बाद next date of hearing fix की जाती है, किसके लिए? आर्ग्यूमेंट्स के लिए कि कितना टाइम पीरियड की पनिशमेंट दिया जाना चाहिए। तो ये pre sentencing hearing mandatory procedure है एज पर दी सेक्शन 235 क्लोज 2 के अकॉर्डिंग। अब इस पूरी आर्ग्यूमेंट के बाद सेशन कोर्ट ने अगर Death Sentence को ही इम्पोज किया तो ये Death Sentence को फाइनल कंसीडर तब तक नहीं किया जाएगा जब तक कि हाई कोर्ट इसे कंफर्म ना करे। सेशन जज को हाई कोर्ट में इस डेथ सेंटेंसिंग ऑर्डर को भेजना होगा एज अ रेफरेंस। अब यही से एक्यूज के पास बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हो जाते हैं उस Death Sentence के ऑर्डर के अगेंस्ट में। सबसे पहला, जो डेथ सेंटेंसिंग ऑर्डर को सेशन जज ने हाई कोर्ट में कंफर्मेशन के लिए भेजा है, हाई कोर्ट उसे कंफर्म नहीं कर सकती जब तक कि अपील का जो टाइम पीरियड चल रहा है, अपील को फाइल करने का जो टाइम पीरियड है वो एक्सपायर ना हो जाए। यानी कि हाई कोर्ट की कंफर्मेशन से पहले एक्यूज अपील को फाइल कर सकते हैं बिफोर दी हाई कोर्ट। और अगर अपील फाइल कर दी जाती है तो हाई कोर्ट उस कंफर्मेशन को तब तक नहीं कर सकता जब तक कि वो अपील डिस्पोज ना हो जाए। एंड सेकेंड, अगर हाई कोर्ट Death Sentence को कंफर्म कर देती है या फिर अपील और रिव्यू में Death Sentence को अपहेल्ड अगर कर देती है तो एक्यूज्ड सुप्रीम कोर्ट में तीन तरीके से अपील को फाइल कर सकता है। इसके बाद नेक्स्ट क्यूरेटिव पिटिशन, अगर सुप्रीम कोर्ट ने अपील में Death Sentence को ही कंफर्म कर दिया तो क्यूरेटिव पिटिशन को भी फाइल किया जा सकता है अगर कोई नया एविडेंस मिलता है या फिर जजमेंट अगर नेचुरल जस्टिस के अगेंस्ट में पास किया गया। इसके बाद एक्यूज के पास एक लास्ट ऑप्शन बचता है, mercy petition. Mercy petition before the president under article 72 और before the state governor under article 161। So next point, इस PIL में death penalty को abolish करने की डिमांड ही क्यों की? क्योंकि जब एक पर्सन को हैंग किया जाता है तो वो अपनी डिग्निटी को खो देता है और आर्टिकल 21 के अकॉर्डिंग सभी पर्सन के पास पूरा राइट है कि राइट टू डाई विद डिग्निटी।
और साथ में ये क्रूअल एक्ट है और ये क्विकली भी काम नहीं करता। एक पर्सन को तब तक हैंग रखा जाता है जब तक कि उसकी डेथ ना हो जाए। इसीलिए इसमें डिमांड की गई है कि death penalty के लिए ऑल्टरनेट मेथड्स को यूज किया जाए जिससे कि क्विकली डेथ हो जाए, like shoot. In my opinion death penalty हर केस में इम्पोज नहीं की जाती, बहुत एक्सेप्शनल केसेस में ही इम्पोज की जाती है, लाइक टेररिज्म के केस में, ब्रूटल रेप एंड मर्डर के केसेस में, एक्सेट्रा एट ऑल। सो इन केसेस में एक एक्यूज कुछ ऐसे एक्ट्स को परफॉर्म कर देता है जिससे number of the persons affect होते हैं, तो इन केसेस में death penalty भी कम लगती है। तो इसी कारण hanging के थ्रू death penalty को abolish करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि लास्ट टाइम में तो उसको रियलाइज हो कि पनिशमेंट उसे किस वजह से मिल रही है। अब अगर उसे क्विकली शूट कर दिया जाएगा तो लास्ट टाइम में भी उसे कुछ भी फील नहीं होगा कि क्यों उसे ये पनिशमेंट मिली, जो कि एक सिंपल पनिशमेंट की तरह लगेगा। बट आपका क्या ओपिनियन है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए।